दोस्तों, इस समय चाइना अपनी नौसेना के लिए J35 नाम का स्टेल्थ फाइटर जेट बना रहा है और इस फाइटर जेट को लेकर चाइना का ये प्लान था कि हम भविष्य में इस फाइटर जेट को अपने एयरक्राफ्ट कैरियर पर तैनात करेंगे। लेकिन अब चाइना के इस J35 fighter jet की ट्विटर पर एक वीडियो खूब दबाकर वायरल हो रही है और इस वीडियो को आप अपनी स्क्रीन पर देख भी रहे हैं। इस वीडियो में बिल्कुल साफ-साफ देखा जा रहा है कि चाइना के स्टेल्थ फाइटर जेट से काला धुआं निकल रहा है और ऐसा नहीं है कि चाइना के इस J35 fighter jet का इंजन बहुत ज्यादा पुराना हो, बल्कि ये फाइटर जेट बिल्कुल लेटेस्ट फाइटर जेट था। सेम इसी तरीके की दिक्कत हमको अपने मिग 29 फाइटर जेट में भी देखने को मिलती है। हमारे मिग 29 फाइटर जेट के अंदर आर डी थर्टी थ्री नाम का इंजन लगा हुआ है जो काला धुआं छोड़ता है। इसीलिए ही हाल ही में भारत ने अपने मिग 29 फाइटर जेट में इंजन को बदलने का फैसला लिया है। और जो चाइना का ये J35 fighter jet है, इस फाइटर जेट के अंदर डब्ल्यू एस नाइनटीन नाम का इंजन लगा हुआ है। चाइना इस इंजन का कंपैरिजन अमेरिका के एफ फोर वन फोर इंजन से करता है। साथ में चाइना का यह भी कहना है कि जो हमारे रफाल फाइटर जेट में एम एटी एट इंजन लगा हुआ है, हमारा इंजन रफाल के इंजन से भी ज्यादा बेहतर इंजन है। चाइना ने इस डब्ल्यू एस नाइनटीन इंजन को रशिया के आर डी थर्टी थ्री इंजन की कॉपी करते हुए बनाया है, जिसका नतीजा कुछ ऐसा देखने को मिला है कि जैसे आर डी थर्टी थ्री इंजन काला धुआं छोड़ता था, सेम इसी तरीके से डब्ल्यू एस नाइनटीन इंजन भी काला धुआं छोड़ रहा है। और इस इंजन की परफॉर्मेंस को देखने के बाद अब चाइना के J35 fighter jet के ऊपर भी सवाल उठने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि आज तक दुनिया भर के देशों में जितने भी स्टेल्थ फाइटर जेट बने हैं उनमें से एक भी ऐसा स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं है जो काला धुआं छोड़ता हो। और इस काले धुएं का भारत को बहुत ही ज्यादा फायदा मिलने वाला है, क्योंकि चाइना के इस J35 fighter jet को हम काफी आसानी से अपनी रेडार की मदद से तो पकड़ ही सकेंगे, साथ में इस फाइटर जेट को हम काफी दूरी से ऐसे ही देखकर पता लगा लेंगे कि चाइना का J35 fighter jet उड़ान भर रहा है। और कहीं ना कहीं अब ये बात भी पूरी तरीके से क्लियर हो गई है कि हमको चाइना के इस J35 fighter jet को मारने के लिए 10 से 12 करोड़ रुपए की इंटरसेप्टर मिसाइल को ऐसे ही वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, बल्कि चाइना के इस J35 fighter jet को अब हम अपने man portable anti defence system की मदद से भी मारकर गिरा सकेंगे। और हंसी की बात तो यह है कि अगर चाइना ने J35 fighter jet में डब्ल्यू एस नाइनटीन इंजन लगाकर इस फाइटर जेट का मास लेवल पर प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया तो इस फाइटर जेट को मार गिराना भारत के लिए बच्चों का खेल होगा।
और अगर चाइना के इंजीनियर्स में थोड़ा भी दिमाग होगा तो वो ये गलती भूल कर भी नहीं करेंगे। और जो लोग ये बोलते हैं कि हमारा एमका फाइटर जेट लगातार लेट होता जा रहा है, अब उन लोगों को ये बात समझ जानी चाहिए कि हमारा एमका भले ही लेट हो जाए, लेकिन जैसा हमारे वैज्ञानिकों ने बोला है कि हमारा एमका 5.5 जनरेशन का फाइटर जेट होगा तो वो एक्चुअल में 5.5 जनरेशन का ही फाइटर जेट होगा। भारत चाइना की तरह कभी भी एक कबाड़ फाइटर जेट को नहीं बनाएगा और चाइना अपने इन फाइटर जेट को स्टेल्थ फाइटर जेट बताता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको भी चाइना की तरह ही तेजी से फाइटर जेट को बनाकर सेना में शामिल करना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good.